गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Villagers concept में। दोस्तों आज का जो सेशन लेके आए हैं इसमें हम लोग एक बार फिर से RRB NTPC CBT 1 exam के लिए प्रीवियस ईयर सेट देखेंगे। 25/1/2021 को ये एग्जाम हुआ था, प्रथम पाली यानी कि फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है ये। और kiran Publication के बुक से अभी हम लोग प्रीवियस ईयर सेट कवर कर रहे हैं RRB NTPC CBT 1 exam के लिए। सेट नंबर 16 इस बुक का आज हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। और फ्रेंड्स इससे पहले का जो, अ, सेट नंबर 1 से लेकर 15 तक का जो वीडियो अपलोड किया गया है, अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया, आप लोग यहाँ से देख लीजिए, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाके आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए हमारे telegram channel Villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा रिवीजन करने के लिए, ठीक है। फ्रेंड्स चैनल पर अगर नया विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं इस सेट का पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया गया है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट यहाँ पे दिया गया है फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त साम्राज्य की बागडोर किसने संभाली। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त साम्राज्य की बागडोर किसने संभाली। सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर 3 समुद्रगुप्त हो जाएगा, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद जो है, अ, गुप्त साम्राज्य की बागडोर किसने संभाली थी, तो समुद्रगुप्त ने। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। 335, अ, ईस्वी में जो है ये मौर्य साम्राज्य की गद्दी पर बैठे थे, 335, ठीक है, 335 ईस्वी। ऑप्शन नंबर 3 है सही आंसर इसका। और फ्रेंड्स याद रखिएगा समुद्रगुप्त जो है ये इन्हें, अ, भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, तो इसको भी आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अ, इस क्वेश्चन को देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 है कि हवा की गति को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। हवा की गति को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। सही आंसर है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर का प्रयोग जो है हवा की गति को मापने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स देखिए ये जो ओडोमीटर दिया गया है, ओडोमीटर जो है वर्षा की मात्रा को इंच या सेंटीमीटर में मापने वाला एक उपकरण है। इसके अलावा ए मीटर से जो है फ्रेंड्स याद रखिएगा इनका, अ, ए मीटर का प्रयोग जो है ये, अ, प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को एम्पियर में मापने के लिए किया जाता है। और हाइग्रोमीटर जो है ये आर्द्र तापमापी एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग आर्द्रता मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो, अ, 2 दिया गया एनीमोमीटर इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी एक वोलेटाइल मेमोरी है। इनमें से कौन सी एक वोलेटाइल मेमोरी है। चार ऑप्शन दिया गया है और सही आंसर इसका रैम हो जाएगा। रैंडम एक्सेस मेमोरी जो है यह एक वोलेटाइल मेमोरी है। ऑप्शन नंबर 1 जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स वोलेटाइल मेमोरी जो है एक कंप्यूटर मेमोरी है, अ, जिसे जो है संग्रहित जानकारी को बनाए रखने के लिए कंप्यूटर को निरंतर पावर सप्लाई की आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन नंबर 1 इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर है।
अगला प्रश्न है, माँ के गर्भ में बच्चा खाली जगह है के माध्यम से अपना पोषण प्राप्त करता है, यानी कि माँ के गर्भ में बच्चा जो है किसके माध्यम से अपना पोषण प्राप्त करता है? तो सही आंसर है बीजांडसन के, के माध्यम से। ठीक है, बीजांडसन के माध्यम से। बीजांडसन या अपरा जो है यह वह अंग है जो गर्भावस्था के दौरान माँ में विकसित और प्रत्यारोपित होता है और यह वह अंग होता है जिसके द्वारा गर्भाशय में स्थित भ्रूण को शरीर में माता के रक्त का ऑक्सीजन और पोषण पहुंचता रहता है, जिससे भ्रूण की वृद्धि होती है और यह माता और भ्रूण के शरीर में संबंध स्थापित करने का माध्यम है। तो ऑप्शन नंबर तीन बीजांडसन जो प्लासेंटा जिसको कहा जाता है, ये बिल्कुल सही आंसर इस क्वेश्चन का होगा। और अगला प्रश्न जो है इसमें देखिए फ्रेंड्स कह रहा है कि मध्य प्रदेश में भगवान बुद्ध के सम्मान में सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया बौद्ध स्मारक है, किसके बारे में कहा जा रहा है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक सांची स्तूप जो है, यहाँ पे क्या हो जाएगा? सांची स्तूप। सांची स्तूप जो है मध्य प्रदेश में भगवान बुद्ध के सम्मान में सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया बौद्ध स्मारक है। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स ये सांची स्तूप को जो है उन्नीस सौ नवासी में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। ठीक है, उन्नीस सौ नवासी ईस्वी, ये भी जरूर याद रखिएगा। चलिए अब जो अगला प्रश्न है इसको देख लीजिए। फ्रेंड्स मैथ और रीजनिंग का जो क्वेश्चन होगा उसका आंसर टिक कर देना है, इसको खुद से आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर जो छः दिया गया, सबसे पहले इस क्वेश्चन को पहले आप लोग देख लीजिए। उसके बाद यहाँ जो है देखिए आगे और दिया गया है और उसके बाद जो ऑप्शन दिया गया है चार ऑप्शन, तो इसका सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तीन सौ साठ रुपये जो है इसका सही आंसर निकल के आएगा। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही है। आ, बात करें क्वेश्चन नंबर आठ की, तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर जो दो है ये हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है, खिलाफत आंदोलन की शुरुआत में हुई थी, यानी कि कब हुई थी? खिलाफत आंदोलन की शुरुआत जो है वह किस इस, माफ़ कीजिएगा, ये कहाँ से हुई थी? तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर तीन तुर्की हो जाएगा। ठीक है, खिलाफत आंदोलन की शुरुआत जो है वह तुर्की से हुई थी, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, भारत सहित विश्व के सभी मुसलमान तुर्की के सुल्तान को अपना आध्यात्मिक नेता यानी कि खलीफा मानते थे और 1919 के शुरुआत में जो है ब्रिटिश सरकार को तुर्की के प्रति अपना रुख बदलने के लिए मजबूर करने के लिए अखिल भारतीय खिलाफत समिति का गठन किया गया था। ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा दस। देखिए इसमें कह रहा है कि आईपीएबी की स्थापना 2003 में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अधीन हुई थी, इसका पूर्ण रूप क्या है? आईपीएबी का पूर्ण रूप जो है यहाँ पे पूछ रहा है। तो देखिए इसका पूर्ण रूप यानी कि फुल फॉर्म है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अपीलेट बोर्ड। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो आ, दो दिया गया है इसका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है।
चलिए अब जो अगला प्रश्न है इस प्रश्न को देख लीजिए। प्रश्न नंबर हो जाएगा ग्यारह और प्रश्न नंबर ग्यारह का सही आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर जो एक में पचपन दिया गया है ये होगा। नेक्स्ट हो जाएगा इसमें क्वेश्चन नंबर बारह। ठीक है, सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिए पूरा और चार ऑप्शन जो फ्रेंड्स दिया गया है, देखिए सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह में कह रहा है कि Maulana Abul Kalam Azad trophy M A K की शुरुआत खाली जगह दिया हुआ है, यानी कि किस ईस्वी में की गई थी और यह सभी भारतीय विश्वविद्यालयों में से खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को प्रदान की जाती है। ईस्वी पूछा जा रहा है तो इसका ईस्वी ऑप्शन नंबर एक उन्नीस सौ छप्पन संतावन हो जाएगा। ठीक है, इसकी शुरुआत जो है उन्नीस सौ छप्पन संतावन में हुई थी। ऑप्शन नंबर एक जो है देखिए इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन का right answer friends option number तीन होगा। उसके बाद अगला प्रश्न पंद्रह नंबर में कह रहा है कि काठियावाड़ प्रायद्वीप खाली जगह है का भौगोलिक और सांस्कृतिक विस्तार है। काठियावाड़ प्रायद्वीप जो है किसका भौगोलिक, कहाँ का भौगोलिक और सांस्कृतिक विस्तार है, तो यह है राजस्थान का। ठीक है, कहाँ का है ये? राजस्थान का है। ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का यहाँ पे आ, सही आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद जो अगला प्रश्न है इसमें आ, प्रश्न नंबर यहाँ पे जो सोलह दिया गया, इस क्वेश्चन को सबसे पहले आप लोग देख लीजिए पूरा। और उसके बाद ऑप्शन जो यहाँ पे देखिए दिया गया है चार ऑप्शन है और सही आंसर क्वेश्चन नंबर सोलह का यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है ये बिल्कुल सही होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट अट्ठारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर चार है। उन्नीस का फ्रेंड्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। उसके बाद बीस का सही आंसर जो ऑप्शन नंबर एक है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न जो 21 नंबर दिया गया कह रहा है कि भारत का सबसे बड़ा नाभिकीय शक्ति केंद्र में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा नाभिकीय शक्ति केंद्र जो है पूछ रहा है कि कहाँ में स्थित है, तो ये तारापुर में स्थित है। ठीक है, महाराष्ट्र में स्थित तारापुर जो है यह परमाणु बिजली घर भारत की प्रथम परमाणु ऊर्जा परियोजना थी और इसने 28 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर से कार्य करना शुरू कर दिया था। तारापुर ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और देखेंगे अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 22। इस प्रश्न को सबसे पहले आप लोग पूरा पढ़ लीजिएगा फ्रेंड्स। और देखिए जो चार ऑप्शन दिया गया है 22 का, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो एक है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद चलिए अब जो अगला प्रश्न है इस प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर तेईस में कह रहा है कि 2019 में निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। 2019 में निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न से सम्मानित किया गया था?
तो इसके लिए पहले देखिए ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे। देखिए चार ऑप्शन जो दिया गया है तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, नानाजी देशमुख। ठीक है, नानाजी देशमुख। फ्रेंड्स याद रखिएगा 2019 में जो है पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, दिवंगत सामाजिक कार्यकर्ता नानाजी देशमुख और दिवंगत गायक संगीतकार भूपेन हजारिका, इन तीनों को जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था 2019 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। और नेक्स्ट है, नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? नीला थोथा का रासायनिक नाम पूछ रहा है तो सही आंसर है देखिए इसे कॉपर सल्फेट कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? कॉपर सल्फेट। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद जो अब अगला प्रश्न है इसमें प्रश्न नंबर पच्चीस। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो दो दिया है ये हो जाएगा। छब्बीस नंबर में कह रहा है कि ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस मात्रक का उपयोग किया जाता है? किस मात्रक का उपयोग किया जाता है? तो इसमें डेसिबल का प्रयोग होगा। ऑप्शन नंबर एक है इस क्वेश्चन का सही आंसर। और सत्ताईस नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है फ्रेंड्स देखिए सत्ताईस का जो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अट्ठाईस का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट उनतीस नंबर जो क्वेश्चन है इसमें कह रहा है कि कोलेरू झील कहाँ स्थित है? कोलेरू झील कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स कोलेरू झील जो है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। ठीक है, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में कृष्णा और गोदावरी नदियों के डेल्टा के बीच में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर है। और देखेंगे अब अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर है तीस। देखिए इस प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या भारत का प्रमुख कार्यक्रम नहीं है? निम्नलिखित में से क्या भारत का प्रमुख कार्यक्रम नहीं है? तो वह हो जाएगा मरुस्थल विकास कार्यक्रम जो है यह भारत का प्रमुख कार्यक्रम में से नहीं है। तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका देखिए बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और इकतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर में कह रहा है कि नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी कि नैनो मिशन की शुरुआत में की गई थी, यानी कि किस सन में की गई थी? तो सही है इसका ऑप्शन नंबर दो, 2007 ईस्वी में। ठीक है, 2007 ईस्वी ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है ये बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देख लीजिए, कह रहा है कि भारत के पहले बीम वेपन काली 5000 को किसके द्वारा विकसित किया गया था? भारत के पहले बीम वेपन काली 5000 को किसके द्वारा विकसित किया गया था? अ, सही आंसर है इसका डीआरडीओ और बार्क। ठीक है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा। ठीक है, डीआरडीओ और बार्क के द्वारा जो है इसे विकसित किया गया था। ऑप्शन नंबर जो एक दिया गया है इसका सही आंसर है। चौंतीस का फ्रेंड्स सही आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर जो दो दिया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक।
और उसके बाद चलिए अब अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न नंबर है छत्तीस। देखिए इस प्रश्न में कह रहा है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? सही है, भारत के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, यानी कि ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना भारत में 1993 यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में किया गया था, ये भी जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है इसमें कह रहा है कि 31 अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ में टोटल कितने सदस्य देश शामिल है? राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, टोटल 190 देश जो है इसके सदस्य देश है इकतीस अक्टूबर 2020 तक की जानकारी के अनुसार। तो ऑप्शन नंबर तीन है बिल्कुल सही। और अगले प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या संयुक्त राष्ट्र का एक अंग नहीं है? इनमें से कौन सा संयुक्त राष्ट्र का एक अंग नहीं है? तो ये राज्य परिषद जो है, देखिए ये संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग नहीं है। बाकी महासभा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, सुरक्षा परिषद, ये तीनों जो है संयुक्त राष्ट्र के अंग है। फ्रेंड्स याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र के टोटल छः अंग है, उसमें से आता है महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद, ट्रस्टीशिप परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय। तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ के ये छह अंग है, याद रखिएगा। राज्य परिषद जो है ये अंग नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो एक दिया गया है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन 2011 में नौ सौ उनहत्तर railway engineer regiment of territorial army में शामिल हुई थी? वह भारतीय सेना की पहली महिला जवान थी। वह भारतीय सेना की पहली महिला जवान थी। वह कौन है? राइट आंसर है सापेर शांति तिग्गा। ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है इस क्वेश्चन का है सही आंसर। अगला प्रश्न में कह रहा है कि एनसीएसएम संस्कृति मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त संस्था है, इसका पूर्ण रूप क्या है? इसका पूर्ण रूप एनसीएसएम का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स एनसीएसएम का जो फुल फॉर्म होता है वह होता है, देखिए, national council of science museum, ठीक है, national council council of science museums जो है इसके फुल फॉर्म होते हैं। तो ऑप्शन नंबर चार जो है इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकतालीस जो दिया गया है इस प्रश्न को सबसे पहले आप लोग देख लीजिए पूरा। और चलिए इसका जो ऑप्शन दिया गया है इसके ऑप्शन को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स राइट आंसर इसका जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर जो चार है ये हो जाएगा। बयालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट तैंतालीस नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या सार्वजनिक क्षेत्र की एक इकाई नहीं है? निम्नलिखित में से क्या सार्वजनिक क्षेत्र की एक इकाई नहीं है? तो वह है आईसीआईसीआई, ठीक है, आईसीआईसीआई। ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया, देखिए इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और उसके बाद चौवालीस नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट है इसमें कि कामत, नामचा बरुआ, गुरला मंधाता निम्न में से किसके नाम है? कामत, नामचा बरवा और गुरला मंधाता जो है कह रहा है कि इनमें से किसके नाम है? तो ये सभी जो है फ्रेंड्स देखिए ये हिमालय की पर्वतीय चोटियों के नाम है, ठीक है, हिमालय की पर्वतीय चोटियों के नाम, जो कि ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा। और छियालीस का यहाँ पे सही आंसर जो ऑप्शन नंबर चार है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या ग्रामीण विकास का समर्थन नहीं करता है? निम्नलिखित में से क्या ग्रामीण विकास का समर्थन नहीं करता है? तो यह है शहरी ऋण, ऑप्शन नंबर एक है इसका सही आंसर। अड़तालीस नंबर जो क्वेश्चन दिया गया फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को देखेंगे पूरा पहले, ठीक है। और देखिए जो ऑप्शन दिया गया है इसका अड़तालीस का, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट उनचास नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि उन्नीस सौ उनतीस में दिल्ली की केंद्रीय विधानसभा में किन दो स्वतंत्रता सेनानियों ने स्मोक बम फेंके थे उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में? सही है भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, ये दोनों के दोनों जो है उन्नीस सौ उनतीस में दिल्ली की केंद्रीय विधानसभा में जो है स्मोक बम फेंके थे। तो ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का है सही आंसर। और पचास का राइट आंसर जो दिया गया है पचास नंबर क्वेश्चन, देखिए सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर जो तीन है ये बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न जो है इस प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर इक्यावन में कह रहा है कि कंप्यूटर शब्दावली में आईडीएन का पूर्ण रूप क्या है? आईडीएन का फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो फ्रेंड्स आईडीएन का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनलाइज्ड डोमेन नेम, ठीक है। इंटरनेशनलाइज्ड डोमेन नेम जो है आईडीएन का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का है सही आंसर। और उसके बाद नेक्स्ट नॉन वोलेटाइल मेमोरी एक प्रकार की कंप्यूटर मेमोरी है जो कंप्यूटर के खाली जगह है भी संग्रहित सूचनाओं को प्राप्त कर सकती है। तो देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ जो चार दिया गया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा चालू ना होने पर, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरपन नंबर में कह रहा है कि ऊष्मा संतुलन क्या है? ऊष्मा संतुलन, ऊष्मा संतुलन क्या है? तो सही आंसर देखिए इसका जो ऑप्शन नंबर एक है यही इसका सही आंसर हो जाएगा। पृथ्वी द्वारा अवशोषित आपतित ऊष्मा और विकिरण के रूप में बाहर जाने वाले ऊष्मा के बीच संतुलन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। और चलिए अब अगला प्रश्न जो है इस प्रश्न को देख लीजिए। खाली जगह है के अंतर्गत भूकंपों का अध्ययन किया जाता है। किसके अंतर्गत भूकंपों का अध्ययन किया जाता है? सही है सिस्मोलॉजी के अंतर्गत, ठीक है। सिस्मोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? भूकंपों का। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। पचपन का फ्रेंड्स यहाँ पे सही आंसर जो ऑप्शन नंबर तीन है ये बिल्कुल सही होगा। छप्पन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट देखेंगे संतावन, इसमें है चौबीसवें जैन तीर्थंकर का नाम क्या था? चौबीसवें जैन तीर्थंकर का नाम पूछ रहा है। सही आंसर है महावीर ही है, जो कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर है। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पे अंठावन नंबर में राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर जो चार है ये बिल्कुल सही है। और उनसठ का यहाँ पे सही आंसर जो दिया गया है ऑप्शन नंबर तीन में ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है इसमें कि दुनिया का पहला आधिकारिक एयरमेल फरवरी दो फरवरी 1911 में कहाँ से कहाँ भेजा गया था? कहाँ से कहाँ भेजा गया था? तो ये भेजा गया था ऑप्शन नंबर जो एक है इलाहाबाद से नैनी भेजा गया था। ठीक है, दुनिया का पहला आधिकारिक एयरमेल जो है फरवरी 1911 में इलाहाबाद से नैनी भेजा गया था। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। चलिए आइए फ्रेंड्स अब देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न नंबर हो जाएगा इकसठ और इसका जो सही आंसर हो जाएगा इकसठ का वो ऑप्शन नंबर जो एक दिया गया है ये बिल्कुल सही है। बासठ नंबर क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट तिरसठ जो दिया गया है, देखिए तिरसठ का यहाँ पे आ, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट देखेंगे चौंसठ और चौंसठ का है ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न पैंसठ नंबर का जो हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर एक जो दिया गया है ये इसका सही आंसर बिल्कुल हो जाएगा। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें कह रहा है कि प्लूटो ग्रह की खोज किसने की थी? प्लूटो ग्रह की खोज किसने की थी? सही आंसर इसका क्लाइड टॉमबाग हो जाएगा। ठीक है, क्लाइड टॉमबाग जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट सड़सठ नंबर जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को सबसे पहले आप लोग देख लीजिए पूरा फ्रेंड्स। और जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से तो सही आंसर इसका सड़सठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। ठीक है, अगला प्रश्न है मोत्सु पर्व भारत के किस भाग में मनाया जाता है? ठीक है, किस राज्य यहाँ पे हो जाएगा, किस राज्य में मनाया जाता है ये? तो ये मनाया जाता है भारत के नागालैंड राज्य में। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही हो जाएगा। मोआत्सु नागालैंड के ए ओ जनजातीय समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला त्यौहार है। ठीक है, ए ओ जनजातीय समूह द्वारा। ऑप्शन नंबर एक है बिल्कुल सही आंसर। और अगले प्रश्न में कह रहा है कि किसी अन्य कमरे में बात कर रहे लोगों की बातें हमें ध्वनि तरंगों के कारण सुनाई देती है, कारण सुनाई देती है, तो इसके लिए हो जाएगा विवर्तन के कारण सुनाई देती है। ठीक है, विवर्तन ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका सही आंसर। और नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि आईएलओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय फ्रेंड्स स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट देखेंगे इकहत्तर का, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। बहत्तर का फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन नंबर जो एक दिया गया है ये हो जाएगा सत्रह मीटर। नेक्स्ट तिहत्तर का जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। और चौहत्तर नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है इस क्वेश्चन को देख लीजिए पूरा। और उसके बाद जो इसका सही आंसर चौहत्तर का हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है इसमें, भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया भारतीय संविधान के आ, कौन से अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो सही हो जाएगा देखिए अनुच्छेद इकसठ में उल्लेखित है ये भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया। तो ऑप्शन नंबर एक इसका हो जाएगा सही आंसर। और छिहत्तर का सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब जो अगला प्रश्न है इस प्रश्न को देखेंगे, सतहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो।
अठहत्तर का फ्रेंड्स जो ऑप्शन नंबर तीन है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। और उसके बाद उन्यासी नंबर क्वेश्चन का सही आंसर जो ऑप्शन नंबर चार है ये बिल्कुल सही होगा। अगले प्रश्न में कह रहा है कि वर्ष 2019 में निम्न में से किस पुस्तक को मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ था? किस पुस्तक को ये प्राप्त हुआ था? सही है सेलेस्टियल बॉडीज़, ठीक है, सेलेस्टियल बॉडीज़ जो पुस्तक है इसी को मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था 2019 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट है, पेशी तंत्र का कौन सा भाग हड्डी को हड्डी से जोड़ता है? पेशी तंत्र का कौन सा भाग हड्डी को हड्डी से जोड़ता है? तो चलिए इसके लिए पहले ऑप्शन देख लीजिए। चार ऑप्शन जो यहाँ पे दिया गया है तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि अस्थिबंध, लिगामेंट जिसको कहा जाता है। फ्रेंड्स याद रखिएगा ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न में कह रहा है कि कैलाश सत्यार्थी के संस्थापक हैं। कैलाश सत्यार्थी किसके संस्थापक है? तो इसका हो जाएगा बचपन बचाओ आंदोलन की जो है ये संस्थापक है। ऑप्शन नंबर तीन इसका हो जाएगा बिल्कुल सही, ठीक है। और ये 1980 ईस्वी में ही शुरू हुआ था, ये भी जरूर याद रखिएगा, ठीक है, 1980 ईस्वी, 1980 ईस्वी। उसके बाद चलिए अब जो अगला प्रश्न है इस प्रश्न को देखेंगे, तिरासी नंबर। देखिए फ्रेंड्स तिरासी का यहाँ पे सही आंसर जो ऑप्शन नंबर दो दिया गया है ये हो जाएगा। चौरासी का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन। उसके बाद अगला प्रश्न पचासी, इसका सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। छियासी नंबर जो क्वेश्चन है, सबसे पहले चलिए इस क्वेश्चन को देख लीजिए आप लोग पूरा, ठीक है। और उसके बाद अब जो ऑप्शन दिया गया है इसके ऑप्शन को भी यहाँ पे देख लीजिए छियासी का। फ्रेंड्स राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर जो चार है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। देखेंगे अगला प्रश्न सतासी नंबर, और सतासी का यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर यहाँ पे सतासी का जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक, ठीक है। अट्ठासी का सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। और नवासी नंबर जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को देख लीजिए पहले पूरा, और इसका नवासी का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है ये बिल्कुल सही है। नब्बे का फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन देखेंगे पहले, और ऑप्शन के हिसाब से इक्यानवे का सही आंसर जो ऑप्शन नंबर तीन है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। बानवे का फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर जो तीन है ये सही है। नेक्स्ट तिरानवे नंबर क्वेश्चन, और तिरानवे का यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चौरानवे का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर पंचानवे को देख लीजिए, पंचानवे का यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। छियानवे का right answer friends option number एक है। संतानवे का हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो एक दिया गया है ये। अंठानवे नंबर क्वेश्चन सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो।
निन्यानवे का फ्रेंड्स हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर तीन। और उसके बाद इस सेट का जो लास्ट क्वेश्चन है इसका सही आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। ठीक है, उम्मीद करते हैं आज का सेट भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और इस वीडियो को फ्रेंड्स शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा पूरा, और उसके बाद कमेंट्स करके बताइएगा कि ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा, क्वेश्चन का लेवल कैसा था और इसमें से आप लोग टोटल कितना क्वेश्चन सही कर पाए। ठीक है, तो ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।